हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, Indefinite Integral, ठीक है ना। ये प्लस टू के अंदर भी है और BCA, BBA और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उनमें के अंदर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो देखो, इसको समझने के लिए क्या है, सबसे पहले ना डिफरेंशिएशन के फार्मूले याद होने चाहिए। क्यों? क्योंकि डिफरेंशिएशन का बिल्कुल उल्टा है, ठीक है ना। जिस फंक्शन का हम डिफरेंशिएशन करते हैं उसी फंक्शन का क्या करते हैं हम, इंटीग्रेशन करते हैं, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल देखो, जिस फंक्शन का डिफरेंशिएशन होता है उसका जो आंसर आता है उसी का ही इंटीग्रेशन करते हैं हम। जैसे देखो, जैसे ध्यान से देखो, कुछ फार्मूले बताता हूं मैं आपको, बाद में ये सारे क्लियर हो जाएंगे क्या लॉजिक है इसके पीछे। देखो, जैसे डिफरेंशिएशन मैंने log x का किया, log x का आंसर क्या आया, वन बाई एक्स। तो वन बाई एक्स का मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो वापस log x आ जाएगा, log x plus c। अब ये c क्या है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है, ठीक है ना। क्योंकि c का हमें पता नहीं है क्या आएगा, ये c क्या है, इंडेफिनेट है। इंडेफिनेट का मतलब इसको डिफाइन नहीं किया गया है, फिक्स नहीं है, ठीक है ना। इसलिए इस इंटीग्रेशन का नाम क्या है, Indefinite Integral. क्यों? अगर भाई हम जानते हैं हर एक कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो। अब हर एक कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो है तो यहाँ पर पता नहीं कौन सा कांस्टेंट था, हमें थोड़ी पता है, ठीक है। अगर मैं ये लिख दूं अभी log x से, अब देखो मैं इसका वा-, वापस से डिफरेंशिएशन करूंगा तो वापस वन बाई एक्स आएगा, क्योंकि c का तो क्या हो जाएगा जीरो, लेकिन c का पता नहीं हमें क्या है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है। इसलिए हमें क्या होता है, जब डिफरेंशिएशन करके जब वापस इंटीग्रेशन करते हैं तो c लगाना आवश्यक होता है, क्योंकि हर एक कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो होता है। समझ में आई बात है? ओके, तो देखो, तो यहाँ से log x का डिफरेंशिएशन किया तो क्या है, one by x, one by x का इंटीग्रेशन करूंगा तो क्या आएगा, log x plus c, बिल्कुल उल्टा है, ठीक है ना। ओके, अब देखो ध्यान, जैसे e की x का इंटीग्रे डिफरेंशिएशन किया e की x, तो e की x का इंटीग्रेशन क्या आएगा, e की x plus c। यहाँ ध्यान से देखो, जैसे देखो डिफरेंशिएशन ऑफ cos x क्या होता है, माइनस साइन एक्स। अगर मैं इसका माइनस साइन एक्स का डिफरेंशिएशन करूंगा तो क्या आएगा, cos x plus c आएगा, उल्टा आएगा बिल्कुल जैसे एज it is आएगा। लेकिन इस माइनस को हटाकर मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ से यहाँ कर देता हूँ, क्योंकि हमें फार्मूले जो होते हैं वो पॉजिटिव में होते हैं, ठीक है ना। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, cos x, तो cos x का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स प्लस सी, ठीक है ना। सी तो लगाएंगे क्योंकि हमें हर बार डिफरेंशिएशन क्या होता है, सी का जीरो होता है, राइट। तो ये फार्मूले आपको इस तरह से याद रखने हैं। जैसे ये देखो, डिफरेंशिएशन इसका किया, x की power n plus one upon में n plus one, क्या आएगा, x की पावर n, लेकिन x की पावर n का डिफरेंस इंटीग्रेशन करूंगा तो क्या आएगा, वापस यही आ जाएगा, लेकिन प्लस में c आएगा। समझ में आई बात? तो इंटीग्रेशन के अंदर पावर का इंटीग्रेशन हमेशा याद रखना। पावर का इंटीग्रेशन क्या होता है, n के अंदर एक जोड़ दिया और पावर ही नीचे आ गई, प्लस में c हो गई। डिफरेंशिएशन में क्या होता था, पावर आगे और पावर में से एक घटा देते थे, राइट। तो इसका इंटीग्रेशन कैसे याद रखना है, अभी इसके अंदर जो पावर है, पावर में एक ऐड किया और वही पावर सेम टू सेम नीचे रखी और प्लस में सी, राइट। ये इंटीग्रेशन होता है। लॉग एक्स का वन बाई एक्स डिफ्रेंशिएशन होता है और वन बाई एक्स का जब डिफरेंस इंटीग्रेशन करेंगे तो लॉग एक्स प्लस सी वापस आ जाएगा, right. D derivative of a x plus b की पावर एन प्लस वन अपॉन में ए इंटू में एन प्लस वन। देखो इसका क्या होता है, ए एक्स प्लस बी की पावर एन। क्यों? देखो जब इसका हमें इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या होगा, एक ऐड करेंगे और वही पावर नीचे इंटू में इस अंदर वाले का क्या करते हैं, differentiation with respect to x. तो एक्स का तो वन हो गया और बी का क्या हो गया, जीरो प्लस में सी। समझे? कुल मिला के बात क्या याद रखनी है बच्चों आपको, जिसका हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं, ठीक है ना, उसका जो आंसर आता है उसी का हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं। ये आपको भली भांति याद रखना है, ठीक है ना। आपको डिफरेंशिएशन के फार्मूले अगर याद हो गए तो इंटीग्रेशन के फार्मूले याद करने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, राइट। ओके, ध्यान से देखो, तो ये आ गया। यहाँ से देखो derivative of log a x plus b upon में ए, ये आएगा, ठीक है ना, one by a x plus a b. अब देखो इसका अगर मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो देखो क्या होता है, one by a x plus b, जैसे वन बाई एक्स का क्या होता है लॉग एक्स, तो इसका one by x a x plus b का क्या आएगा, log a x plus b into अंदर वाले का डिफरेंशिएशन, राइट। वो क्या होता है वन बाई ए, क्योंकि एक्स का वन हो गया, ए का बी का क्या हो गया जीरो और प्लस में सी, राइट। ये तो मैंने कराई दिया। ए एक्स, ए एक्स का क्या होता है, ए एक्स, ए की पावर एक्स और लॉग ए डिफरेंशिएशन होता है। इसी का सेम अगर मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो ए की पावर एक्स प्लस में सी आएगा। अब देखो अगर, लेकिन मुझे इंटीग्रेशन तो किसका करना है, ए की पावर है एक्स का, ए की पावर है एक्स का और डी एक्स का, तो ये लॉग ए क्या करूंगा मैं अपॉन में लेके आऊंगा, ठीक है ना, लॉग ए अपॉन में कर दूंगा, ठीक है ना। तो ए की पावर एक्स और अपॉन में लॉग ए प्लस में सी, क्योंकि समझ में आई बात, क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन एज इट इज आना था, एज इट इज आना था, लॉग ए को क्या लिया है मैं नीचे, ठीक है ना, और प्लस में सी, राइट। ओके, अब ध्यान से सुनो, अब derivative of d x cos x क्या होता है, माइनस साइन एक्स। अब यहाँ से देखो मैं इसका एज इट इज करूंगा, माइनस साइन एक्स का करूंगा तो क्या आएगा, कोस एक्स प्लस में सी एज इट इज आ जाएगा, लेकिन मुझे तो क्या हटाना है, यहाँ से माइनस हटाना है और यहाँ पे माइनस ले आता हूँ, ठीक है, okay. Derivative of sine x क्या होता है, कोस एक्स, तो इसका, इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, as it is sine x और प्लस में सी। आई होप आपको एक फार्मूले क्लियर हो गए होंगे, बिल्कुल उल्टा है, ठीक है ना। यहाँ देखो टेन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स, तो देखो इंटीग्रेशन आपको इसका करना है तो सीकेंट स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या, इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, टेन एक्स से एज इट इज और प्लस में सी। यहाँ कोट एक्स का देखो, कोट एक्स का क्या होता है, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स होता है। तो यहाँ पे देखो अगर मैं माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स का करूंगा तो क्या आएगा, as it is cot x आएगा, लेकिन मुझे यहाँ से माइनस हटाना है तो माइनस हटा के इधर ले आता हूँ मैं, इधर ले आता हूँ। इधर देखो सीकेंट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, secant x tan x, secant x tan x का इंटीग्रेशन करूंगा तो वापस क्या आएगा, सीकेंट एक्स और प्लस में सी। यहाँ देखो कोसिकेंट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus cosecant x cot x, लेकिन अगर मैं इसका एज इट इज करता हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा, as it is cosecant x plus में सी आएगा, लेकिन ये माइनस हटा के मुझे कहाँ लेके जाना है, यहाँ पर, याद रखना ये बात, ठीक है, ओके।
यहाँ भी देखो one by a minus one by a cos a x plus b का इंटीग्रेशन क्या होता है, डिफरेंशिएशन क्या होता है, sine a x plus b. तो sine a x plus b का इंटीग्रेशन क्या आएगा, एज it is ही आ जाएगा। देखो कैसे, साइन पहले देखो साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, minus cos a x plus b और इंटू में इसका डिफरेंशिएशन ओपन में। देखो जो आप डिफरेंशिएशन में मल्टीप्लाई में करते थे ना, वही चीज कहाँ आएगी, कांस्टेंट है डिवाइड में आएगा, ठीक है ना, यहाँ उल्टा है, राइट। तो minus one by a cos a x plus b plus c. और ये देखो derivative of one by a sine a x plus b का डिफरेंशिएशन क्या होता है, cos a x plus b. Cos a x plus b का जब मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो सेम यही आएगा, one by a sine a x plus b plus में सी। क्यों, कोस का क्या होता है, sine a x plus b into में इस अंदर वाले का डिफरेंशिएशन, वो कांस्टेंट। देखो डिफरेंशिएशन में तो ए आगे मल्टीप्लाई में जाता था, इंटीग्रेशन में कहाँ आएगा, हमेशा डिवाइड में आएगा और प्लस में सी, ठीक है ना। I hope आपको ये कुछ फार्मूले बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट फार्मूले और हैं दो चार और पढ़ते हैं, ठीक है, ओके। नेक्स्ट फार्मूला देखो, derivative of one by a tan a x plus b is equal to क्या होता है, secant square a x plus b, यानी इसका डेरिवेटिव ये होता है। देखो इसका इंटीग्रेशन करूंगा ना तो वापस का यही आ जाएगा। देखो secant square a x plus b, इसका डिफरेंस, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, tan a x plus b into में अंदर वाले का डिफरेंशिएशन करूंगा तो वो कांस्टेंट कहाँ आ जाएगा, अपॉन में और प्लस सी, ठीक है ना। ई की ए एक्स अपॉन में ए का डेरिवेटिव करूंगा तो ई की ए एक्स आएगा, जब इसका डेरिवेटिव इंटीग्रेशन करूंगा तो ई की ए एक्स, ई की ए एक्स तो ई की a x as it is into में जो कांस्टेंट होता है वो अपॉन में आ जाता है और प्लस में c. Derivative of one by m log a, a की power m x is equal to क्या आएगा, ए की पावर एम एक्स। जब इसका इंटीग्रेशन करूंगा तो ए की पावर एम एक्स और जो लॉग ए होता है ना, लॉग ए इंटू में लॉग, जब इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में तो क्या आता था, लॉग ए आता था अपॉन में इंटू में, यहाँ क्या आएगा अपॉन में और इंटू में इसका डिफरेंशिएशन करूंगा एम एक्स का तो एम क्या आ जाएगा नीचे और प्लस में सी आ जाएगा, राइट। साइन इनवर्स एक्स का इंटीग्रेशन क्या, डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन माइनस में एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, और कोस वाले का क्या होता है, माइनस हो जाता है। इन दोनों जब इसका मैं इंटीग्रेशन करूंगा, अगर आपने प्लस में लेके आना है तो साइन इनवर्स एक्स, माइनस में लेके आना है तो cos inverse x plus c, समझ में आए, क्योंकि ये माइनस से यहाँ आ जाएगा, राइट। टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, one by one plus x square, cot का क्या होता है, माइनस में होता है। जब इसका जब मैं डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन करूंगा तो आपने प्लस में आंसर लेके आना है तो टेन इनवर्स लिखोगे, माइनस में लेके आना है तो minus cot inverse x plus c लिखोगे, राइट। ये तो बिल्कुल उल्टे हैं, ठीक है, okay. Derivative of secant inverse x और derivative of cosecant inverse x का क्या होता है, सिर्फ माइनस का फर्क होता है, one by x x square minus one का अंडर रूट, और कोस का क्या होता है, माइनस होता है। आप जानते हो जहां पर को होता है, को सी ओ, वहां पर क्या होता है, नेगेटिव आंसर आता है, आप जानते हो, ठीक है ना, ओके। ये मैंने पहले डिफरेंशिएशन में भी बता रखा है, ओके। तो देखो ये इसका इंटीग्रेशन करूंगा मैं जब इसका, तो अगर आपने प्लस का आंसर लेके आना है जिट तो secant inverse x plus c, और माइनस में लेके आना है तो ये लेके यहाँ पे minus cosecant inverse x plus सी करेंगे। I hope आपको फार्मूले बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है ना। बिल्कुल एंटी, इसका इंटीग्रेशन का नाम क्या होता है, anti derivative, anti derivative, right. अब हम इसके क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे बिल्कुल बहुत अच्छे से आराम से, ठीक है। तो एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखें, पहला ही क्वेश्चन देखो, तो देखो कभी भी इस तरह के क्वेश्चन में क्या करेंगे, कांस्टेंट को बाहर रखेंगे हमेशा, फाइव फाइव कांस्टेंट है बाहर रखो, एक्स की फोर डी एक्स। अच्छा ये मैंने क्या बताया था, फाइव इंटू में एक्स की फोर, पावर का इंटीग्रेशन क्या बताया था, पावर में एक ऐड कर दो, एक्स की पावर है फोर प्लस वन अपॉन में फोर प्लस वन और प्लस में सी, तो क्या आंसर आ गया यहाँ से, फाइव एक्स की फाइव अपॉन में फाइव प्लस में सी, फाइव से फाइव कैंसिल, तो इसका आंसर आ गया एक्स की फाइव प्लस में सी। पावर का हमेशा याद रखो, पावर में एक ऐड करेंगे, सेम पावर नीचे करेंगे, प्लस में सी कर देंगे, राइट। सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन देखो क्या बताया था, पहले तो पावर में एक ऐड करो, पहले पावर में एक ऐड करो हमेशा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन की पावर है वन बाई थ्री प्लस में वन और वन बाई थ्री प्लस में वन। और एक चीज़ और बताई थी, इसका अंदर वाले क्या कर दो, डिफ्रेंशिएशन। डिफ्रेंशिएशन में जो आंसर आएगा वो अपॉन में करेंगे, डिफ्रेंशिएशन में तो मल्टीप्लाई करते थे, यहाँ क्या करेंगे अपॉन में। तो देखो टू एक्स प्लस वन का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू आएगा, ठीक है ना, और वन का क्या हो गया जीरो, तो अपॉन में आएगा हमेशा, राइट। ओके, तो यहाँ से देखो वन बाई थ्री प्लस में वन कितना हो गया, फोर बाई थ्री, क्या आ गया टू एक्स प्लस में वन की पावर क्या हो गया फोर बाई थ्री, और अपॉन में क्या हो गया यहाँ से फोर बाई थ्री इंटू में क्या आ गया टू और प्लस में सी, राइट। इसको क्या करेंगे हमें, इसको क्या करेंगे देखो टू एक्स प्लस में वन की power four by three into में देखो ये कितना हो गया इंटू ये हो गया एट बाई थ्री, तो ये पलट जाएगा थ्री बाई एट और प्लस में सी, ये आंसर आ गया यहाँ से, ठीक है। ओके, यहाँ से देखो, यहाँ से क्या करेंगे, साइन का साइन साइन टू एक्स, अब साइन का आपको डिफ फार्मूला याद होना चाहिए। तो देखो ये किसका डिफरेंशिएशन होता है, वैसे तो कोस का होता है, लेकिन कोस का क्या होता है माइनस साइन एक्स, तो साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा माइनस से कॉस टू एक्स, क्योंकि साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है माइनस कॉस एक्स होता है। फार्मूले आपको माइंड में याद होने चाहिए, कभी भी फार्मूले भूल जाओ तो क्या करो आप डिफरेंशिएशन करके देख लो, डिफरेंशिएशन का बिल्कुल उल्टा, ठीक है ना। ओके, तो आप ये देख लो भाई साइन एक्स से किसका डिफरेंशिएशन आता है, तो साइन एक्स डिफरेंशिएशन आता है कोस का, लेकिन वो नेगेटिव आता है, इसलिए साइन एक्स का इंटीग्रेशन हमेशा माइनस कोस एक्स आएगा। समझ में आई बात। तो माइनस कोस टू एक्स, अरे इस टू एक्स का क्या आएगा अपॉन में टू प्लस में, अब साइन देखो अब कोस किसका डिफरेंशिएशन होता है साइन का, तो साइन टू एक्स, और टू एक्स का डिफरेंशिएशन करूंगा तो कहाँ आएंगे अपॉन में टू प्लस में सी। I hope आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, बार बार बात बताऊंगा, आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। ओके, अब यहाँ से देखो इसको ना अलग अलग खोल लेंगे, कैसे देखो, ए इंटीग्रेशन एक्स की power two by three d x plus में दो कांस्टेंट बाहर है, इसको बाहर रखेंगे, ई की एक्स डी एक्स माइनस में one by x d x, ऐसे करेंगे। अब देखो इसका मैंने क्या बताया था, पावर में एक ऐड कर दो, एक्स की power two by three plus one, two by three plus one plus में टू ई की एक्स का इंटीग्रेशन ई की एक्स ही होता है, क्योंकि ई की एक्स का डिफरेंशिएशन ई की एक्स ही होता है, ठीक है ना। टू ई की x minus one by x किसका डिफरेंशिएशन, लॉग एक्स का, तो वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा, log x, one by x का इंटीग्रेशन आएगा लॉग एक्स प्लस में सी। इसको याद कर लो, ये यहाँ से कितना होगा ऊपर चला गया तो ये हो जाएगा एक्स की पावर है फाइव बाई थ्री, ये नीचे भी फाइव बाई थ्री है तो फाइव बाई थ्री को पलट दो, ये हो जाएगा थ्री बाई फाइव प्लस में टू ई की एक्स माइनस में लॉग एक्स प्लस में सी। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया जी। ओके, फाइव क्वेश्चन देखो, हाँ जी, अलग अलग इंटीग्रेशन करो, ई की three x d x minus में टू कांस्टेंट बाहर है, इसको बाहर करो, ई की एक्स डी एक्स प्लस में integration one by x d x, E की थ्री एक्स, देखो ई की थ्री एक्स का इंटीग्रेशन देखो ई एज इट इज होता है ई की three x, but three x का डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन में मल्टीप्लाई करते थे, इंटीग्रेशन में हमेशा क्या आएगा नीचे, समझ में आई बात। ओके, माइनस टू ई की एक्स का इंटीग्रेशन ई की एक्स ही होता है, प्लस में वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन है लॉग एक्स, क्या होता है लॉग एक्स प्लस सी, क्योंकि लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा वापस से log x plus c. I hope आपको ये पांचों के पांचों क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट देखो, तो देखो इसमें x प्लस वन का क्यूब है, तो क्या करेंगे a प्लस बी का क्यूब खोलेंगे, तो ये फार्मूला आपको पता होना चाहिए। तो क्या करेंगे x की क्यूब प्लस में वन की क्यूब, वन की क्यूब क्या होती है वन ही होती है, प्लस में थ्री ए बी यानी कि three a b, a b यानी कि थ्री एक्स इंटू में एक्स प्लस वन, ठीक है, और अपॉन में क्या आएगा एक्स स्क्वेयर, टोटल का क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन। अब इसको सॉल्व करते हैं, एक्स की क्यूब प्लस में वन प्लस में थ्री एक्स स्क्वेयर प्लस में थ्री एक्स अपॉन में एक्स स्क्वेयर डी एक्स। अब देखो डिनोमीटर है ना, जब सिंगल हो ना, सिंगल सिंगल यानी कुछ प्लस में ना हो माइनस में ना हो कुछ भी ना हो, सिंगल चाहे सिंगल कांस्टेंट हो या सिंगल वेरिएबल हो, सिंगल वेरिएबल हो तो हमेशा हर एक के नीचे होता है। तो इसको देखो क्या करेंगे, एक्स की क्यूब अपॉन में x square d x plus में फिर क्या हो जाएगा one by x square d x. यहाँ से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया तो प्लस में क्या बच गया थ्री इंटू में डी एक्स, और यहाँ से थ्री कॉन्स्टेंट एक्स से एक्स स्क्वायर कट गया मतलब ठीक है ना, तो क्या आ गया यहाँ से one by x d x. अब सिंपली इंटीग्रेशन हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आ गया, यहाँ से एक्स डी एक्स, ये इसको ऊपर ले जाओ एक्स माइनस का स्क्वायर डी एक्स प्लस में three d x one by x d x. यहाँ से हो गया एक्स, यहाँ पे वन है तो वन में क्या करेंगे एक ऐड करेंगे और नीचे सेम टू सेम डिवाइड कर देंगे। बताया था ना पावर का डिफरेंशिएशन कैसे होता है, एक ऐड किया और वही पावर नीचे, प्लस में इसमें भी ऐसे करेंगे एक पावर ऐड की और सेम टू सेम एक पावर नीचे, प्लस में थ्री, यहाँ पर क्या है वन। अब देखो वन का वन का इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स, क्योंकि एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है वन, एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है वन, तो वन का इंटीग्रेशन हमेशा क्या आएगा एक्स। तो यहाँ पर वन है, यहाँ दिखाई नहीं दे रहा वन है, तो यहाँ पे एक्स प्लस में थ्री, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है लॉग एक्स प्लस में सी। तो यहाँ से आ गया आंसर मेरा एक्स स्क्वायर बाई टू। यहाँ देखो यहाँ कितनी पावर हो गई माइनस वन, माइनस वन, और यहाँ माइनस बच गया तो यहाँ से माइनस, और एक्स की माइनस वन पावर क्या होती है one by x, one by x plus में three x three log x plus में सी। ये आपका रिक्वायर्ड आंसर आ गया, ठीक है। ओके, सेकंड पार्ट देखो, इसको क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे, कुछ नहीं करना, मल्टीप्लाई करके सोल्व करना है। देखो पहले तो एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा, देखो करो एक्स क्यूब, फिर इसको इससे किया तो यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल, तो क्या आ गया वन बाई एक्स प्लस में, अब वन बाई एक्स से इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा एक्स, और इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा वन बाई एक्स की क्यूब, और टोटल का क्या आ गया डी एक्स। अब सिंपली हो गया, अब अलग अलग करो x cube d x, one by x d x, one by ये एक्स डी एक्स, और प्लस में इसको ऊपर ले जाते हैं तो एक्स की माइनस क्यूब डी एक्स, ये आ गया एक्स की फोर बाई फोर, क्योंकि पावर में एक ऐड करेंगे और अपॉन में फोर, प्लस में ये क्या आ गया लॉग एक्स, ये आ गया एक्स, यहाँ पे एक पावर है तो एक में ऐड कर देंगे और वही सेम टू सेम डिवाइड, ये इसमें भी ऐसे करेंगे एक में ऐड कर देंगे और सेम टू सेम पावर है नीचे प्लस में सी, एक्स की फोर अपॉन में four log x, x square upon में टू, और यहाँ से कितनी पावर बच गई एक्स की माइनस दो, और यहाँ से पावर बच गई माइनस दो, ठीक है ना। तो ये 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 माइनस मैंने यहाँ लगा दिया, ठीक है ना, यहाँ क्योंकि माइनस ऐसे करते हैं तो ये यहाँ पे माइनस प्लस माइनस, ठीक है ना। तो ये आ गया हमारे पास माइनस, और ये पावर नीचे ले आते हैं एक्स की फोर अपॉन में four log x, x square upon में टू, और ये हो जाएगा one by two x square और प्लस में सी। ये हमारा क्या आ गया रिक्वायर्ड आंसर, ठीक है ना। इसका एक पार्ट और बचता है सेकंड का, वो और कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो सेकंड का थर्ड पार्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, अंडर रूट एक्स माइनस में वन बाई अंडर रूट एक्स की क्यूब डी एक्स इंटीग्रेशन का। तो देखो अंडर रूट का मतलब क्या होता है वन बाई टू, तो यहाँ पे मैंने अंडर रूट की जगह वन बाई टू लिख लिया और क्यूब, यहाँ पे ए माइनस बी का फार्मूला खोलेंगे तो देखो क्या होता है, ए माइनस बी का क्यूब क्या होता है, एक्स की पावर वन बाई टू का क्यूब माइनस में वन बाई एक्स की पावर वन बाई टू का क्यूब माइनस में थ्री ए बी, ए क्या है ये एक्स की पावर वन बाई टू और वन बाई एक्स की power one by two into में ए माइनस बी एक्स की पावर वन बाई टू और माइनस में एक्स की पावर वन बाई टू और टोटल का क्या हो गया इंटीग्रेशन, राइट। अब देखो पावर से पावर क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है, राइट। तो ये हो गया एक्स की पावर है थ्री बाई टू, ठीक है। यहाँ से इंटीग्रेशन कर दें, पर चलो बाद में कर लेंगे। यहाँ से एक्स वन बाई एक्स की पावर है थ्री बाई टू और ये हो गया थ्री, ये कैंसिल हो गया यहाँ से थ्री और यहाँ से क्या आ गया एक्स की पावर वन बाई टू और ये आ गया थ्री वन बाई एक्स की पावर वन बाई टू टोटल का डी एक्स। करो एक्स की पावर है three by two d x, ये ऊपर ले जाओ, एक्स की पावर है minus three by two d x, three constant, x की power one by two d x, three constant, x की पावर इसको ऊपर ले जाओ minus one by two d x. बस सिंपल इंटीग्रेशन हो गया आप ये, ठीक है ना। तो ऐसे इंटीग्रेशन करो, एक्स की पावर क्या हो जाएगा three by two plus one, three by two plus one minus x की पावर है minus three by two plus one minus three by two plus one minus three, यहाँ से हो जाएगा जी एक्स की power one by two plus one, one by two plus one, three x की power minus one by two plus one, one by two plus one, ठीक है, ये माइनस का one by two plus a c. अब करते हैं solve, three by two plus one क्या हो गया, एक्स की पावर है फाइव बाई टू और ये हो गया फाइव बाई टू प्लस, ये माइनस है यहाँ, तो देखो minus three by two plus one में से कितना हो गया, ये एक्स की पावर हो गई माइनस वन बाई टू और यहाँ हो गया माइनस वन बाई टू, ठीक है जी, और माइनस थ्री ये हो गया जी थ्री बाई टू, एक्स की पावर है थ्री बाई टू और ये चला गया थ्री बाई टू नीचे, और ये माइनस का क्या हो जाएगा, ये देखो यहाँ से ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा जी, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये माइनस माइनस से प्लस, क्योंकि ये एक माइनस ये एक माइनस ये, ठीक है, ओके, तो ये हाँ ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, ओके, तो ये प्लस है, प्लस कितना हो गया थ्री और ये हो गया, इसमें देखो एक में से वन बाई टू, ये हाफ प्लस का हाफ बच गया, एक्स की पावर वन बाई टू, और यहाँ से बच गया one by two plus C. देखो ये पलट जाएगा ऊपर जाके, ये हो गया टू बाई फाइव एक्स की पावर फाइव बाई टू, ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, ये वन बाई टू पलट के ऊपर चला जाएगा टू, और एक्स की पावर नीचे हो जाएगा, ये एक्स की पावर हाफ का मतलब क्या है अंडर रूट, समझे, एक्स की पावर वन बाई टू नीचे आ जाएगा, वन बाई टू का मतलब क्या होता है अंडर रूट एक्स, ये हो जाएगा जी माइनस में थ्री, ये टू बाई थ्री ऊपर चला जाएगा, टू बाई थ्री, तो ये हो गया टू बाई थ्री, और ये हो गया एक्स की पावर है थ्री बाई टू, और ये हो गया वन बाई टू ऊपर चला जाएगा पलट के, तो दो इंटू तीन कितना हो जाएगा सिक्स, और एक्स का मतलब क्या होगा under root x plus c, तो ये हो गया जी टू बाई फाइव एक्स की पावर फाइव बाई टू प्लस में टू अंडर रूट एक्स, ये हो जाएगा जी प्लस का सिक्स अंडर रूट एक्स, और ये हो गया जी तीन से तीन कैंसिल हो गया, तो ये होगा माइनस टू एक्स की पावर थ्री बाई टू प्लस में c. This is the required my answer, ठीक है ना। आई होप आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया हो गया, ठीक है। नेक्स्ट एक्स, नेक्स्ट लेक्चर में बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे ट्रिग्नोमेट्री से। अगर आपको पहली दो एक्सरसाइज अगर इंटीग्रेशन की क्लियर हो गई तो पूरा इंटीग्रेशन समझने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.